आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बाइडन और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन में भारत और अमेरिका के रिश्ते 10 सालों में सबसे उच्चतम स्तर पे हैं। अमेरिका की जो विजिट रही है उसमें भारत ने अपनी ताकत को दिखाया है। मुकेश अंबानी और भी जितने भी लोग गए थे, ठीक है, नरेंद्र मोदी के साथ, वो सब स्टेट डिनर पे गए। जो बाइडन, जिल बाइडन ने इसको होस्ट किया। प्राइवेट डिनर तो था ही। नरेंद्र मोदी ने एड्रेस किया, 15 पॉइंट्स पे कांग्रेस को कहा कि हमको क्या करने की जरूरत है। लेकिन इतनी जो इज्जत बख्शी है ये ऐतिहासिक है और ये आने वाले समय में बहुत ज़्यादा फायदा करने वाली है। हालांकि दो अभी ऑब्जेक्शंस भी इस पे रेज किए जा रहे हैं, क्या है हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे अपने Personality Development course की। ये जो शानदार कोर्सेज को आप जरूर अवेल करें दोस्तों। समर 25 कूपन कोड यूज करना है, आपको 25% ऑफ मिलेगा। बहुत ही ज़बरदस्त कोर्स जो है वो हमने आपको बना, बना के दिया है। ओके, तो सबसे पहली चीज़ जो हमने डील साइन की है, पहले देखते हैं, तीन डील बेसिकली हमने साइन की है। अब इस ती, इन, ये जो तीन डील हैं इसमें सबसे पहले तो जो माइक्रॉन इन्वेस्ट करेगा भारत के सेमीकंडक्टर्स में, इनिशियल इन्वेस्टमेंट दो बिलियन डॉलर का होगा। फिर उसके बाद एम क्यू जो ड्रोन्स हमने लिए हैं, नाइन वन बी ड्रोन्स लिए हैं, तीन बिलियन डॉलर। बहुत समय से ये अटका पड़ा था, बहुत समय से इसको लेना था, काफी डिले हो रहे थे। इंडियन नेवी के लिए बहुत बढ़िया है क्योंकि इंडो पैसिफिक रीजन खतरे में है और भारत ने, मतलब मोदी जी ने कांग्रेस से यही तो बोला कि इंडो पैसिफिक रीजन चाइना की वजह से खतरे में है, काले बादल मंडरा रहे हैं और इसका साया फैलता ही जा रहा है, लड़ना पड़ेगा। तो इंडियन नेवी जो ये ड्रोन्स खरीदेगी, 31 ड्रोन्स, वो बहुत बढ़िया होने वाले हैं, जबरदस्त। हालांकि अभी जो फॉरेन रिलेशंस कमेटी है अमेरिका की, इसको एग्जामिन करेगी और देखेगी क्या इसको दिया जाना चाहिए, नहीं दिया जाना चाहिए, लेकिन ये देगी, ठीक है। फिर इसके बाद जो F four one four jet engine हैं, ठीक है, वो भी भारत में बनेंगे। 60 टू 80% टेक्निकल ट्रांसफर होगा, टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर किया जाएगा। भारत जो अमेरिका है उस टेक्नोलॉजी को भारत में लेके आएगा। तो ये जो तीन बड़े इन्वेस्टमेंट है ना भारत में, और मतलब तीन नहीं दो, और जो बाकी एक हम खरीद रहे हैं अमेरिका से, ये हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। ये बहुत बड़ी बात है। उससे बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से भारत की इज्जत हुई है। अब देखिए दो चीजें हैं। सबसे पहली क्या बात है, प्रॉब्लम कहां पे है। हम कह सकते हैं सब बढ़िया है, परमानेंट कुछ होता नहीं यहां पे। सबका मतलब है एक समय अमेरिका पाकिस्तान को भर भर के पैसे दे रहा था, डॉलर्स आते जा रहे थे, लेकिन आज देखिए कहां पे है पाकिस्तान, बुरी हालत। तो हम कभी भी अमेरिका पे भरोसा तो कर नहीं सकते, है ना, क्योंकि अमेरिका का तो ये वैसे रिकॉर्ड ही रहा है कि अगर कुछ भी करे और एंड टाइम पे भरोसा तोड़ने का।
दो चीजें, सबसे पहले अमेरिका क्यों इतना मेहरबान है ताइवान? ताइवान में कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है और ताइवान में अगर कॉन्फ्लिक्ट हुआ, क्योंकि चीन जिस तरीके से बढ़ रहा है वो ताइवान को लेने की जरूर कोशिश करेगा, और अगर ऐसा होता है तो भारत की जरूरत पड़ेगी, भारत के एयरफील्ड्स की, अंडमान की जरूरत पड़ेगी उनको, अमेरिका को बहुत जरूरी रहेगा। अब अगर भारत अमेरिका को मदद देगा तो इसका मतलब ये है कि भारत डायरेक्ट वॉर में है, यानी कि चाइना तो बोलेगा कि बेटा हमारे बीच में मत पड़ना, लेकिन अमेरिका की मदद करने के बाद भारत वॉर में आ गया। तो यहां पे यही बोला जा रहा है कि भाई पहली बात, भारत एलाई नहीं है चाइना का, ये अमेरिका का। ताइवान में भारत साथ हो सकता ना भी दे, कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि हमारे चाइना से भी ठीक ठाक रिलेशंस हैं, भले ही वो आप भूल जाइए जो भी ये हुआ ना, क्योंकि अगर आप बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो सब चाइना से है ये चीज। दूसरा पॉइंट ये है कि जो भारत की गिरती डेमोक्रेसी है कहीं ना कहीं वो भी कंसर्निंग है, है ना। हालांकि जो अमेरिका, अब जो बाइडेन कह रहे हैं कि बहुत आइडियलिस्टिक है, बहुत अच्छा वैल्यू बेस्ड है, जो बहुत सारे लीडर्स हैं वो भी एक के बाद एक ट्वीट कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये दो पॉइंट्स अटके हुए हैं अभी भी गले की फांस बनके, इसमें मेन ताइवान वाला ही है ये हिसाब किताब। लेकिन फिर भी जो है सो है, इतनी इज्जत बख्शना, टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफर, और फिर अभी आईसीईटी जो क्रिटिकल और इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं वो जो भारत को अभी दी जा रही है, अमेरिका द्वारा उसमें मदद की जा रही है, ये भी बढ़िया है। तो ये भैया नए एआई का जमाना लग रहा है, अमेरिका इंडिया है कि नहीं, एआई का जमाना है, बट फिर भी हमको सतर्क तो रहना ही पड़ेगा। अच्छी बात है जब इंटरनेशनल दोस्त इतने सारे हों, बाहर के दोस्त इतने सारे हो, तो ये अच्छा है। अब अमेरिका देखिए, अमेरिका को हम बहुत, अमेरिका सबसे ताकतवर देश है, हथियार बेच बेच के बहुत ताकतवर हो गया, लेकिन अमेरिका के पास बहुत कर्जा है, भारत के साथ भी कर्जे में ही है वो, है ना। लेकिन जो टेक्नोलॉजी है अमेरिका के पास वो भारत की बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो बेस्ट यही होगा कि इस जो पीरियड ऑफ टाइम है ये, आप भारत जितना अमेरिका को निचोड़ ले उतना बढ़िया, जितना उससे मदद ले ले उतना अच्छा है, समझ रहे हैं। अगले साल अमेरिका में भी इलेक्शन है और भारत में भी इलेक्शन है, ठीक है। अब अमेरिका में देखेंगे किसकी सरकार आएगी और भारत में भी देखेंगे किसकी सरकार आएगी, तो जो होगा वो तो होगा ही, लेकिन अभी जो टाइम पीरियड बचा है उसमें जितना हो सके अमेरिका की मदद हमको लेनी चाहिए। ये लेक्चर था, छोटा सा लेक्चर था, एक अच्छा एडिटोरियल था टाइम्स ऑफ इंडिया का, मुझे लगा मैं आपको बताऊं। This is Siddhant Agnihotri signing off.